बरसात के मौसम में मिलने वाली ये मकई लगभग सभी लोगों को बहुत ही पसंद है। तो मार्केट पे ये पका करके मिलती है एक पीस दस रुपए के। तो चले आज दस रुपए के मकई को ही घर पर लाएंगे और इससे घर पर बना करके आसानी से हम मकई को खाएंगे। सबसे पहले छील लेना है। छील करके इसे हम धीमी आंच पर घुमा घुमा कर अच्छे तरीके से पकाएंगे। तो आप इसे गैस पर बनाएं या चूल्हे पर बनाएं, लेकिन धीमे आंच पर ज़रूर से बनाएं। ये अच्छे से पक चुकी है। अब इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। अब इसका हम एकदम चटपटा सा मसाला तैयार करेंगे। लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, नमक डाल करके पहले इसे हम मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे नींबू का रस। नींबू के रस को निचोड़ने के बाद इसे भी हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम मकई में इसकी मालिश करेंगे। तो इस तरह से हम पूरे मकई में इसे लगा देंगे और इसे हम मज़े से खाएंगे। तो इस मज़ेदार से मकई को बाहर से ख़रीदने के बजाय घर पर बना करके मज़े करें और घर वालों को भी खिलाएं। तो आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक नए और आसान।